आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे TATA Power के बारे में। बड़ा जबरदस्त चल रहा है जोश इसमें TESLA की खबर के चलते हुए। जितना माल लपक सको लपक लो तुरंत। क्या होंगे आगे के भविष्य के प्लान, पूरा विश्लेषण करेंगे और आपके लिए लेके आए पांच बड़ी खबरें TATA Power के लिए जो इसको तूफान की तरह से ऊपर लेके जाएगी। अगर हम सबसे पहले बात करें टाटा मोटर्स के लिए, टाटा TESLA के लिए, इन्होंने TESLA की ऑफिशियल न्यूज है, they are gearing up to sell electric vehicle in India. तो ऑफिशियल न्यूज है, इसके चलते हुए उनको अब अपने पावर स्टेशंस का भी काम करना पड़ेगा, जिसके लिए यहां पर वो अपना इंटरनेशनल एक्सपोजर करना चाह रहे हैं और India is one of the best place for them to be. यहां पर देखेंगे तो इन्होंने टॉक शुरू कर दी है TATA Power के साथ रिगार्डिंग चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। अब सीएनबीसी टीवी की रिपोर्ट है एक्सक्लूसिवली, क्योंकि TATA Power जो है India की लार्जेस्ट पावर सेक्टर company है। यहां पर इंटीग्रेटेड पावर कंपनी प्रोवाइडेड करती है सारी की सारी facilities, power supply including transmission and आपके Power इक्विपमेंट्स। तो उस हिसाब से बहुत बढ़िया प्रयास रहेगा TATA Power का ये। अब देखिए दोनों के बीच में बातें चल रही है, अभी इनिशियल स्टेज पर है, कोई एग्रीमेंट रीच नहीं हुआ है, करस्पॉन्डेंस को रिस्पॉन्स भी नहीं आ रहा है दोनों तरफ से। उनका कहना है जब पूरी हो जाएगी तो ऑफिशियल न्यूज आ जाएगी। इसका मतलब बातें चल रही हैं, ये एक्नॉलेज कर लिया है, पर अभी तक टर्म्स सब कुछ एग्री नहीं हुए हैं, इसलिए यहां से आगे चलने पर बहुत बढ़िया उत्पादन होगा TATA Power का लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। तो देखिए यहां पर इन्होंने two to three sales outlet plan किए थे India फॉरम में, बट अभी चलकर इनका बड़ा एग्रेसिव प्लान चल रहा है TESLA का, जिसके चलते हुए उनको इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। अब अगर हम बात करें, देखिए यहां पर क्यों इनको इतना इंपॉर्टेंट है ये इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर आपको कार बेचनी है ईवी, तो आपको वहां पर चार्जिंग स्टेशन लोकल लो, लोकेशन पर पहुंचाने पड़ेंगे, आपको शॉपिंग मॉल्स में करने पड़ेंगे, आपको रेस्टोरेंट्स के आसपास रखने पड़ेंगे, आपको पावर स्टेशंस आपको पेट्रोल पंप के पास बनाने पड़ेंगे, ताकि लोगों को सहूलियत रहे इलेक्ट्रिक चार्ज अवेलेबिलिटी के लिए। यहां पर अभी आने वाले समय में इसकी और तेजी से बढ़ने की संभावना है। यहां पर पिछले महीने जैसा आपको पता ही हो, कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर बी एस येदियुरप्पा जी ने कहा है कि TESLA India में manufacturing unit sell sold construct करेगी कर्नाटका राज्य में। तो ये बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने अपना डेस्टिनेशन भी सिलेक्ट कर लिया है और ये एक महीने के अंदर ही जब उन्होंने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है, तो इसके साथ में अब बात चल रही है कि चार्जिंग स्टेशन कहां से मिलेंगे, तो उसके लिए TATA Power से बढ़िया कोई ऑप्शन नहीं है उनके पास में, इसलिए यहां पर TATA Power में काफी तेजी दिखाई गई है।
अब देखिए यहाँ से 4 से 5 स्टेट के गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से बातें चल रही है, इंक्लूडिंग उत्तर प्रदेश। और यहाँ पर Tata Motors has set up charging infrastructure, जिसके चलते हुए अक्रॉस मेजर सिटीज में रखेंगे और इसके चलते हुए इनको जो आईपेस, जैगवार और उनकी एसयूवीज है उन सब के लिए चार्जिंग स्टेशन भी प्रोवाइड करेंगे। तो जो लोकेशन रहेंगी restaurant, offices, mall, highways and other points पर ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेंगे। ये एक अच्छी पहल है इनकी। और देखिए इनविट, इनविट इनकी TATA Power की एक बहुत बड़ी लेवल की इनिशिएटिव है, जिसके चलते हुए launch of InvIT this financial year itself ये लॉन्च कर सकते हैं। और उन्होंने broad note to hive off renewable into two separate companies जो कि प्रपोज किया है उन्होंने। यहाँ पर एक रिन्यूएबल एनर्जी की बहुत ज्यादा डिमांड है, आगे चलकर इसको बहुत बढ़िया रिन्यूएबल एसेट्स करेंगे लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। ये डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का भी ध्यान रखेंगे इस तरह से। और यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ये जो रिन्यूएबल एसेट्स रहेंगे इनके से रिड्यूस डेप्ट होगा और साथ ही साथ में जो आगे चलकर इनका लॉन्ग टर्म की ग्रोथ बनेगी वो भी एक बहुत बढ़िया बनेगी। इनकी अगर कैपेसिटी की बात की जाए 15 गीगावाट बाय फाइनेंशियल ईयर 2025 की करने की बात चल रही है यहाँ पर TATA Power की। तो ये अच्छी पहल है उनकी तरफ से, ग्रोथ बहुत रहेगी यहाँ पर। ग्रोथ की दृष्टि से अगर देखा जाए तो देखिए अभी यहाँ पर 10 gigawatt over next 5 years incremental business मिलेगा, तो मतलब दुगना हो जाएगा अगले 5 सालों में। स्टॉक मार्केट का क्या हाल होगा, कम से कम आपको 4 गुना रिटर्न देंगे अगर उनकी पावर कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो यहाँ पर एक डायरेक्ट कोरिलेशन निकाला गया है पिछली स्टडीज के अकॉर्डिंगली, पिछले 10 सालों की स्टडी की गई हमारी टीम ने, और उनके हिसाब से जैसे जैसे उनकी Power बढ़ती जाती है वैसे वैसे उनका डबल रेट पर स्टॉक मार्केट का वैल्यूएशन बढ़ जाता है लॉन्ग टर्म के लिए। तो यहाँ पर as per Jeffrey notes to the client जो अर्लियर लिखा है, Tata Power renewable energy InvIT is reducing its debt plan, और जो चलते हुए मेंशन किया गया है यहाँ पर progress, broad approach approval soon मिल जाएगा और इसके चलते हुए यहाँ पर operational 2.7 gigawatt as part of monetization हो जाएगा यहाँ पर। तो ये अच्छी पहल रहेगी इनकी ग्रोथ की दृष्टि से, बहुत बढ़िया नया पहलू सामने आएगा। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, ये आपकी वेल्थ की प्रोटेक्शन के काम आएगा। अब अगर हम TATA Power की बात करें तो देखिए कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी करते हैं, साथ ही साथ में इन्होंने आगे आने वाले समय में लॉन्ग टर्म के लिए सोलर पैनल्स इन्वेस्ट करने शुरू किए हैं और उसके चलते हुए इन्होंने आपको सारी की सारी फैसिलिटी मोबाइल पर अवेलेबल है। और यहाँ पर अपने लॉन्ग टर्म में अगर आपको अपने बच्चों के भविष्य के देखना है तो उसमें ये यहाँ पर हेल्प भी कर सकते हैं इस तरह से अगर आपको एक्सप्लोर करना है। तो देखिए जैसा हमने बताया होम ऑटोमेशन प्रोवाइड करेंगे, minimise electric consumption, solar microgrid है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन जिसकी हमने बात की अभी TESLA के साथ जॉइंट वेंचर की डिस्कशन चल रही है, और सोलर रूफटॉप की बात चल रही है यहाँ पर। ये सब एक बढ़िया पहल है इनकी, कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत अच्छे से निभाते हैं अपनी तरफ से अगर बात की जाए।
अब अगर हम देखें आगे लॉन्ग टर्म में क्या हो सकता है यहां पर इसका भविष्य, तो अगर आपने TATA Power का Share अभी तक नहीं खरीदा है तो आपने एक बहुत बड़ी रैली का मिस अपॉर्चुनिटी कर दी है। देखिए, आपको अगली खबर बताने से पहले हम बताना चाहते हैं, TATA Power ने जब से कोविड का लो बना है उसके बाद से चार गुना रिटर्न दे चुकी है ऑलरेडी। देखिए यहां पर कोविड का इंपैक्ट, अभी इंडस्ट्रियल आउटपुट जो है बैक ऑन ट्रैक है, तो Power कंजम्पशन तो होगी होगी वहां पर। इसके चलते हुए यहां पर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को। आपने कभी भी खरीदा होगा मार्च के बाद से, आप अभी भी प्रॉफिट में होंगे TATA Power के साथ में। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब देखिए अगर बात करें नेक्स्ट न्यूज की, TATA Power जो दिल्ली डिस्ट्रीब्यूशन है और ऑस्ट्रेलियन टेक फर्म जो उन्होंने Power लेगर की announce launch of first peer to peer solar energy trading project. तो अब दो कंपनियां आपस में ही सोलर एनर्जी की ट्रेडिंग करेंगी, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी। किसी के पास ज्यादा है तो वो एक दूसरे को दे सकता है, किसी के पास कम है तो दूसरे से ले सकता है। ये कोलैबोरेशन प्रोवाइड करेगा यहां पर स्मार्ट ग्रिड फोरम के रेफरेंस में, और peer to peer solar energy trading होगी, जो कि फर्स्ट इन काइंड है पायलट प्रोजेक्ट है दिल्ली में। ये एक बड़ी पहल है इनकी, हर एंगल से यहां पर TATA Power का लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया काम चल रहा है। तो डीडीएल फोकस रहेगा यूटिलिटी ऑफ फ्यूचर, और यहां पर इन्होंने Power डिस्ट्रीब्यूशन स्पेस का इनोवेशन ग्रीन टेक्नोलॉजी में काम किया है। सीईओ जो है गणेश श्रीनिवासन के अकॉर्डिंगली ये यहां पर है। तो with growing rooftop solar power being available, we believe यहां पर peer to peer solar power trading can offer customer the flexibility to buy green power from them who have a solar power in excess of their use of consumption. तो अगर आपके पास ज्यादा है तो और हमारे पास जरूरत है तो वो हमसे खरीद लेंगे और आपको बेच देंगे। तो ये एक बढ़िया प्रपोजिशन है, यहां पर अपने घर पे लगाइए और पैसा भी कमाइए इसके साथ में। ये एक बढ़िया तरीका मिलेगा लोगों को अपनी एक्स्ट्रा अर्निंग करने का। अगर आपके रूफ अवेलेबल है बड़ी और वहां पर अपने आपको कूलिंग भी मिलेगी साथ में घर के नीचे, और ऊपर से आपकी एनर्जी भी ट्रांसपोर्ट हो जाएगी बाहर जो आपके पास एक्स्ट्रा है। तो देखिए ये इसका Share price बढ़ रहे हैं यहां पर कंटिन्यूअसली, और इन्होंने अनाउंस किया है टीपी सौर्या लिमिटेड के साथ में, जो TATA Power की होल ओनिंग सब्सिडरी है, कि इन्होंने टाटा स्टील के साथ में पंद्रह मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट सेट करने की जमशेदपुर में कंपनी के साथ एग्रीमेंट किया है, जो कि एक बहुत बढ़िया पहल है इनकी। पच्चीस साल का शेड्यूल कमर्शियल ऑपरेशन रहेगा इनका, और कमेंस विद इन सिक्स मंथ्स यहां पर जो एग्जीक्यूशन होगा वो शुरू कर देंगे। तो इससे जो है उनकी कार्बन न्यूट्रलिटी भी बनेगी, कार्बन जो निकालते हैं उससे एनवायरमेंट को भी फ्रेंडलीनेस मिलती है। यहां पर बहुत अच्छा कंसोलिडेशन हो रहा है। अगर आप चाहें तो करंट मार्केट Price पर खरीद सकते हैं इसको, और कुछ मार्केट प्रेशर की वजह से अगर कभी नीचे आता है तो कुछ Price अपने लिए नीचे खरीदने का रखिएगा। जैसा हमने बताया ये एक लॉन्ग टर्म के लिए, इसकी अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो मार्केट कैप की दृष्टि से ये कंपनी यहां पर बहुत बड़े लेवल पर काम कर रही है, जिसके चलते हुए लॉन्ग टर्म में अगर हम इसकी मार्केट कैप की देखें, मार्केट कैप की दृष्टि से ये छत्तीस हजार करोड़ की company है और सेल्स कंसिस्टेंटली इसमें बढ़ रही है। अगर देखें तो सात हजार पांच सौ करोड़ की सेल्स है, ऑन एवरेज देखें तो सात के अबव एवरेज चल रहा है अब यहां पर। इंटरेस्ट, क्योंकि डेप्ट बहुत ज्यादा है company का, तो एक हजार करोड़ के आसपास एवरेज इंटरेस्ट रहता है और यहां पर प्रॉफिटेबिलिटी एक सौ छियासठ करोड़ की है। अगर इन्होंने अपना इंटरेस्ट कम किया तो इनकी और भी ज्यादा डेप्ट रिडक्शन का प्लान चल रहा है और भी ज्यादा। और प्लान अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो डीआईआई ने पच्चीस परसेंट के आसपास होल्डिंग रखी है, प्रमोटर के पास छियालीस परसेंट, एफ आई आई के पास बारह परसेंट और पब्लिक आप और हम जैसे लोगों के पास सोलह परसेंट की होल्डिंग है यहां पर। तो ये एक बहुत लंबे समय से इन्होंने अपना प्रक्रिया बनाई हुई थी, जो कि बहुत अच्छी पहल है। अगर हम Share की बात करें <clears throat> तो देखिए मार्केट ने खुला एक लो लेवल पर था और नेगेटिव मोमेंटम के साथ चल रहा था मार्केट का काम, बट यहां पर देखिए एक सौ सात के भाव खुला और जाते जाते एक सौ चौदह, सात परसेंट के आसपास ऊपर गया है यहां पर। और देखिए फिर ये एक सौ तेरह के आसपास इसने बंद किया है। स्टेबिलिटी के रेफरेंस में देखा जाए तो पांच दशमलव पांच प्रतिशत की एक शानदार गेन एक ही दिन में इसने बनाया है। अब देखिए चार्ट आप किसी भी बच्चे को दिखाएंगे तो वो भी बता देगा कि Tata Power is in very strong up trend. यहां पर देखिए पचास रुपए के भाव से बढ़ता बढ़ता सौ रुपए के आसपास चला गया है, जो कि एक लॉन्ग टर्म के लिए इसके लिए बहुत बढ़िया ग्रोथ स्ट्रेटजी बनाएगा यहां पर स्टॉक में रेफरेंस में। अगर कुछ इसमें हम एक आपको हल्का सा कॉन्शियस करने की कोशिश करें तो देखिए जब भी मार्केट अगर काफी ताबड़तोड़ तेजी से ऊपर चलता है तो हो सकता है अपने रिसेंट हाई के बाद एक रिट्रेस करे, जो कि एक हेल्दी रिट्रेसमेंट माना जाएगा। तो ये इसका लेवल जो है नब्बे रुपए का, जो हमने जैसे बताया था करंट मार्केट पर खरीदिए, पर दूसरा लॉट आपको नब्बे रुपए के आसपास खरीदने के लिए भी कैश रखना होगा। अगर किसी वजह से मार्केट का नीचे रिएक्शन आता है तो ये आपके लिए लेवल बढ़िया रहेगा यहां पर खरीदने के लिए। अब अगर हम एक और स्टडी दिखाएं आपके लिए, Bollinger band one of favourite indicator, देखिए वॉल्यूम के साथ बढ़ रहा है TATA Power यहां पर और कंसिस्टेंटली अपर सेक्शन में ट्रेड कर रहा है। बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न बन रहा है यहां पर, आउटलुक बहुत बुलिश है हमारा। आने वाले अगर आप तीन साल तक का होल्ड कर सकते हैं तो TATA Power पर हमारा बेट है यहां पर पांच सौ रुपए का आपको टारगेट मिल जाना चाहिए। बाय कीजिए, होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में एक ग्रोथ स्टोरी बनेगी आपके लिए। अगर आप हमारे साथ ट्रेडिंग की वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके साथ में एक ही दिन की वर्कशॉप नहीं होगी, आपको दो हफ्ते का फ्री हमारे साथ ट्रेड करने का प्लान मिलेगा और आपको जो हम ट्रेड लेंगे वो आपको बताई जाएगी ताकि आप अपने ग्रोथ के साथ में वहां पर काम कर सकें। और अगर बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन करेंगे तो एक हफ्ते का आपको फ्री ट्रेडिंग प्रोग्राम मिलेगा।